Hello friends, welcome back to my channel miracle beauty. दोस्तों, skin care routine की बात करें तो मैंने इसका एक पार्ट 1 अपने चैनल पे अपलोड किया था। आज मैं पार्ट 2 लेकर आई हूँ। उसमें मैंने आपको 5 टिप्स दी थी और आज मैं 6 से स्टार्ट करूँगी। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है, मैं डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में वो वीडियो का लिंक दे दूँगी, आप लोग उसको ज़रूर से देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर 6, एक ही तरह के skin care routine को हमेशा फॉलो करना चाहिए आपको। दोस्तों, कई लोगों की आदत होती है कि वो हर कुछ दिनों में अपनी क्रीम्स या फिर अपने फेस वॉश को चेंज करते रहते हैं, नए नए ब्यूटी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करते रहते हैं। दोस्तों, ऐसा आपकी त्वचा के लिए बिल्कुल सही नहीं होता है। आपको अपनी त्वचा की ज़रूरत को समझकर उसी के अनुसार प्रोडक्ट का चुनाव करना चाहिए और आप जो भी क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग के लिए अपनी त्वचा को चुनते हैं उसी को हमेशा यूज़ करना चाहिए। आपको चेंज नहीं करते रहना चाहिए। आपको सही तरीके से हर सुबह या शाम अपने skin care routine को फॉलो करना चाहिए और आप खुद ही देखोगे कि 10 से 15 दिन में ही आपको एक अलग सी चमक आपके चेहरे पे देखने को मिलती है। नंबर 7, त्वचा को नियमित रूप से एक्सफोलिएट करना चाहिए, यानी स्क्रब करना चाहिए। एक्सफोलिएशन को अपने skin care routine का अहम हिस्सा बनाएं। इससे त्वचा में चमक आती है और आपकी त्वचा की मृत कोशिकाएं बाहर निकल जाती हैं और इसी वजह से आपकी स्किन कोशिकाओं को टाइट बनाने में मदद भी मिलती है। आप हल्के एक्सफोलिएटर की मदद से इस प्राकृतिक प्रक्रिया को और अच्छी तरीके से करने में मदद कर सकते हैं। और आप चाहें तो हल्के स्क्रब या घरेलू सामग्री जैसे बेसन या कॉफ़ी से स्क्रब बनाकर यूज़ कर सकते हैं। इसे कम से कम हफ्ते में 2 बार ज़रूर यूज़ कीजिए। और घर पर कैसे स्क्रब बनाना है इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ, आप आई बटन पे चेक कर सकते हो। नंबर 8, सनस्क्रीन लगाना। दोस्तों, सूर्य की UVA और UVB, UVC किरणों से त्वचा पर वक्त से पहले झुर्रियाँ आने की संभावना बढ़ जाती है और इसी वजह से हमारे कुछ पिगमेंटेशन या फिर स्पॉट्स बनने लगते हैं। और आपको ऐसा लगता है कि क्यों हो रहा है, तो मैं आपको बता दूं, ऐसा सूर्य की हानिकारक रोशनी की वजह से ही होता है। इसीलिए आप जब भी दिन में बाहर निकलते हैं तो सनस्क्रीन लगाना बिल्कुल भी स्किप ना करें। ये क्रीम काले धब्बों और हाइपर पिगमेंटेशन को रोकने में काफ़ी मदद करती है। SPF, जिसे सन प्रोटेक्शन फैक्टर कहते हैं, यह निर्धारित करता है कि सनस्क्रीन आपकी त्वचा को कितनी अच्छी तरीके से सुरक्षित करती है। त्वचा विशेषज्ञ की सलाह देते हैं कि अगर आप बाहर निकलने से पहले SPF 30 युक्त सनस्क्रीन लगाएं तो आपके फेस के लिए काफ़ी अच्छा होता है। नंबर 9, तनाव से दूर रहें। दोस्तों, आजकल की इस व्यस्त जीवन शैली में घर और काम के बीच तालमेल बैठाने के चक्कर में तनाव होना आम बात है। ज़्यादा तनाव सिरदर्द और उच्च रक्तचाप जैसी समस्याओं का कारण बन सकता है। यहाँ तक कि तनाव का असर आपकी त्वचा, आपके बाल और आपके स्किन पर बहुत आराम से देखने को मिलता है आजकल। और ऐसे में अगर आप तनाव या फिर टेंशन से नहीं बच पा रहे हैं तो उसे थोड़ा सा कम करने का प्रयास करें।
आप मेडिटेशन कर सकते हैं, ध्यान लगा सकते हैं, योग कर सकते हैं, आप ग्रीन टी पी सकते हैं। इससे आपके टेंशन को दूर करने में काफ़ी मदद मिलती है। Number 10, green tea. जब बात आती है सेहत की तो ग्रीन टी को कैसे भूल सकते हो आप। वैसे ही त्वचा के लिए ग्रीन टी एक अच्छा विकल्प है। ग्रीन टी गुणों का खजाना होता है। ये ना सिर्फ आपकी त्वचा के लिए अच्छा होता है बल्कि आपकी पूरी बॉडी को एंटीऑक्सीडेंट करता है ये, जिससे आपकी स्किन भी चमकदार बनी रहती है और आपकी हेयर ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि ये रक्त प्रवाह में सुधार करता है, कोलेस्ट्रॉल या फिर रक्तचाप को कम करता है, आपकी त्वचा के स्वास्थ्य में बहुत ज़्यादा सुधार लाता है। ग्रीन टी EGCG घटाने में काफ़ी मददगार होता है। इसीलिए हम आपको सलाह देंगे कि आप प्रतिदिन ग्रीन टी ज़रूर पिएं अगर आप अपनी त्वचा की देखभाल करना चाहते हैं तो। और इसी के साथ आज की हमारी ये वीडियो ख़त्म होती है। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी आपको, और पसंद आई है तो इसे ज़रूर लाइक करें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।